हेलो दोस्तों IT industry में सरवाइव करना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है स्पेशली अब जब आप 40 के आसपास होते हैं या 35 से ऊपर होते हैं 40 के बाद तो और ज़्यादा टफ हो जाता है। तो एक जो मेजर इशू है या एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, मैं उस पर बात करना चाहता हूँ कि जब आप 40 के हो जाएँगे तो उसके बाद सरवाइव करने के लिए क्या roadmap होना चाहिए? या या जैसे अभी आप थर्टीज़ में हैं अपने, या फोर्टी के हो चुके हैं तो क्या जो इम्पोर्टेंट स्टेप्स हैं आपको लेने चाहिए ताकि आप हमेशा सरवाइव कर पाएँ? तो कुछ ज़रूरी ज़रूरी बातों पे टॉपिक्स पे मैं, या पॉइंट्स पे मैं बात करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले कि जो है आपका skills अगर आप अपनी skills को अपडेट रखेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी इस इस IT sector में बने रहने के लिए। उसके लिए आप चाहे कोई नया कोर्स कर सकते हैं, आप कुछ certificate course कर सकते हैं, या मैं अगर मैनेजर लेवल में जाना चाहते हैं तो मैनेजर लेवल की कोर्स कर सकते हैं, कोई PHD कर सकते हैं। जब आप फोर्टी पे पहुँच जाएँगे ना तो आप ऑलरेडी मैनेजर लेवल की किसी पोजीशन पे होंगे। अगर आप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में हैं तो कम से कम चार से पाँच लोगों की टीम को एटलीस्ट आप मैनेज कर रहे होंगे ऑलरेडी। और अगर service based company में है तो हो सकता है दस से पंद्रह लोगों के बीच कंपनी आप सॉरी एम्प्लॉयज़ को आप मैनेज कर रहे हो service based company में। ठीक है ना? आपकी जो प्रोफेशनल ग्रोथ होती है वो डिपेंड करती है कि आपका एम्बिशंस क्या है और आपकी people skill क्या है। People skill मतलब आप लोगों को, लोगों से कैसे कम्युनिकेट कम्युनिकेट करते हो, है ना? और उनके साथ रिलेशन कैसे हैं आपके, उनको कैसे इम्प्रेस करते हो। तो ये जो बहुत ज़रूरी चीज़ें आपकी लीडरशिप और मेंटरशिप skills कैसी हैं, मैनेजर की जो स्किल होनी चाहिए वो कैसी हैं, तो इस चीज़ पे डिपेंड करते हैं कि प्रोफेशनल ग्रोथ, ठीक है। और अगर आप IT sector में तो आपको अपनी टेक्निकल स्किल भी आपको मैनेजर होते हुए भी आपको अपनी technical skills जो इनहेंस करनी पड़ेंगी, क्योंकि जो जो जितना भी senior level होता है उसको टेक्निकल की नॉलेज की बहुत ही स्ट्रांग नॉलेज होनी चाहिए, वरना जो नीचे के आपके टेक्निकल लेवल के बंदे हैं उनको आप गाइड नहीं कर पाएँगे या उनकी बातें नहीं समझ पाएँगे। आपको आर्किटेक्ट लेवल का या डिज़ाइनिंग लेवल का नॉलेज अच्छी तरह से होना चाहिए, हाई लेवल का भी लो लेवल का भी, ठीक है। You should आप मतलब जब आप इस एज तक हो जाएँगे ना थर्टी फाइव फोर्टी, तो ऑलरेडी आप एक बेटर कंपनी में होने चाहिए। जब आपने करियर के स्टार्टिंग में चौबीस पच्चीस साल की उम्र में करियर स्टार्ट करा है तो हो सकता है आपने कोई छोटी बड़ी कंपनी एवरेज कंपनी में काम करा हो, लेकिन चालीस तक पहुँचते पहुँचते आपको एक बेटर कंपनी में पहुँच जाना चाहिए। मैंग कंपनी, फैंग कंपनी में नहीं जा पा रहे, ठीक है, लेकिन फिर भी एक बेटर कंपनी होनी चाहिए जिसका स्टेटस है और अपने आप में एक ब्रांड है। हाँ, तभी आप और उस मतलब इस तरह की कंपनी में जाना चाहिए आपको उस लेवल पे कि आप वहाँ पे परमानेंट रहकर रिटायर कर जाएँ। और रिटायर ना तो कम से कम पाँच से आठ साल के बीच वहाँ पे रह लें। तो आपको चालीस की उम्र के आसपास इस तरह की कंपनी में होना चाहिए, वहाँ तक पहुँच आप अपनी skills बढ़ाएँ ताकि आप उस कंपनी में पहुँच जाएँ। और एक आपका जो लिंक्डइन मीडियम या जितने भी टेक्निकल ब्लॉग्स हैं वहाँ पे आपकी प्रेजेंस होनी चाहिए। आपका एक ब्रांड वैल्यू होनी चाहिए कि आपके नाम से ब्रांड बने आपका ना, लिंक्डइन पे, मीडियम पे, टेक्निकल आपके ब्लॉग्स लिखने चाहिए, लोगों को आप लोग आपको फॉलो करें, आप ही लोगों को फॉलो ना करें, आपको भी लोग फॉलो करें। तो उससे क्या होता है कि मार्केटिंग में बने रहना बहुत ईजी होता है। लोग जब लोग आपको जानते हैं तो नेटवर्किंग होती है, नेटवर्किंग होती है तो आ, बने रहना बहुत आसान हो जाता है। एक ऑप्शन ये होता है कि चालीस के बाद आप स्पीकर बन सकते हैं, है ना, और बहुत सारे टेक्निकल इवेंट्स होते रहते हैं बाहर भी, इंडिया के अंदर भी और इंडिया के बाहर भी, तो उसमें जाके पार्टिसिपेट करें और स्पीकर बने, वो भी एक अच्छा ऑप्शन है। दूसरा, आपकी नेटवर्किंग स्किल और सोशल आप पर्सन होने ही चाहिए, तो मैंने आपको बता ही दिया। जिससे क्या होता है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं कि जितने ज़्यादा लोग आपको जानेंगे उतने ज़्यादा कहीं पर किसी हो सकता है किसी आप कंपनी में जा, किसी को जानते हो, वहाँ पे वैकेंसी निकली वो आपको बता देंगे आराम से कि हमारे यहाँ इस मैनेजर लेवल की कंपनी, मैनेजर लेवल की वैकेंसी है। तो अब मैं आपके पास आप ना कुछ चार पांच पॉइंट है मैं रखना चाहता हूँ, जो वन बाई वन आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे। तो इनको वन बाई वन हम देखेंगे कि ये जो अगर ये मैनेजर लेवल पे आप जाना चाहते हैं और चालीस के बाद ग्रोथ करना चाहते हैं तो ये पॉइंट आपके लिए मस्ट है। पहला तो नेटवर्किंग है, ठीक है ना। जितने भी ज़्यादा फ्रेंड्स आप बना सकें, जितने भी ज़्यादा कनेक्शन आप लिंक्डइन पे कहीं पर भी बना सकें, अपने कंपनी के अंदर, दूसरी पुरानी कंपनियों के अंदर, या अपने सोशल नेटवर्किंग में कहीं पर भी, फेसबुक भी हो चाहे इंस्टा भी हो, लिंक्डइन भी हो, कुछ भी हो, नेटवर्किंग मस्ट है। दूसरा, अपनी कम्युनिकेशन skills आपको इम्प्रूव करनी पड़ेंगी, ठीक है। क्यों? आपके जो पूरे इंडिया का IT sector है, उसमें साउथ इंडियन के लोग भी हैं और आपके क्लाइंट्स ज़्यादातर बाहर के होते हैं। तो आपको इंग्लिश में ही मतलब आपका कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए तो अपनी अपनी बात दूसरे को समझानी आनी चाहिए, दूसरे की बात समझनी आनी चाहिए। ठीक है ना? तो ये आपको ग्रो करने में यही, जब आप उस चालीस के ऊपर पहुँच जाते हैं ना तो आपसे कोई कोडिंग नहीं करवाएगा, है ना? तो लोगों को जो जित मतलब बातें करने वाला इंसान ही सक्सेस हो सक्सेसफुल हो पाता है बाद में। जो जितनी ज़्यादा बातें कर रहा है और अच्छे से बात बता पा रहा है अपनी, वही आगे चालीस के बाद जो है अपने आप को मार्केट में रख पाता है। तीसरा है master Excel and power point मतलब जब आप चालीस के बाद हो जाएँगे तो आपसे कोई विजुअल स्टूडियो पे कोई आपसे सबलाइम पे कोई कोड नहीं करवाएगा, है ना? नेटबीन पे या इक्लिप्स पे नहीं, कोई नहीं करवाने वाला। आपको एक्सेल सीट पावर पॉइंट इसी से, इसी के साथ अपना दिल चालू, दिन चालू करना होगा, अपने ईमेल्स लिखने चालू करने होंगे और सी सी बी सी और एक्सेल पावर पॉइंट ये इन्हीं चीज़ों में आपको घूमना होगा। क्योंकि ना, जब आप, आपका जो senior level के लोग होंगे, आपसे भी सीनियर होंगे, वो अगर वो आपसे प्रेजेंटेशन मांगेंगे, वो आपको वो देनी होगी बना के तो वो एक्सेल पे ही दोगे, है ना, कि कितना प्रोजेक्ट कुछ भी हो सकता है प्रेजेंटेशन में, प्रोजेक्ट के बारे में कितनी ग्रोथ हो गई है, कितने एम्प्लॉय हैं, कितने सैलरी है, ये सब चीज़ें मैनेजर लेवल देखते हैं तो वो एक्सेल पे ही दिखा सकते हैं ना, वो उसके उनके लिए सॉफ्टवेयर नहीं होते, और कितने सॉफ्टवेयर बनाएँगे ऐसे तो एक्सेल ही ऐसी बेस्ट चीज़ है, और पावर पॉइंट ये मतलब ये आपके ऐसे स्किल होनी चाहिए जो आपके टिप पे होनी चाहिए, बिल्कुल। ठीक है? तो जब जो और मेन चीज़ ये है कि जब आप इन दोनों चीज़ों को सीख लेंगे ना मतलब एक्सेल को और पावर पॉइंट को तो आप अपने सीनियर के लिए गोल्डन बॉय की तरह काम करेंगे। मतलब उनके लिए गोल्डन बॉय जाएँगे, कंपनी का पिलर हो जाएँगे। आप मतलब एक इम्पोर्टेंट बंदे हो जाएँगे उन लोगों के लिए, क्योंकि अब फिर वो भी अपने सीनियर को उसी एक्सेल और पावर पॉइंट को फॉरवर्ड करेंगे। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। फिर है अपना जितने भी ज़्यादा सर्ट एक्यूमुलेट सर्टिफिकेशन मतलब जितने भी ज़्यादा आप अलग अलग डिग्री या सर्टिफिकेट ले सकते हो ना, कि मेरे को ये भी आता है, मेरे को प्रोजेक्ट मैनेजमेंट भी आता है, मेरे को लीडरशिप भी आती है, मेरे को मेरे को ये टेक्नोलॉजी भी आती है, जितने भी ज़्यादा होंगे उतनी ही आपकी वैल्यू बढ़ेगी। क्योंकि मैनेजर लेवल पे अगर आप सिर्फ़ टेक्निकल लेवल पे होते हैं डेवलपर लेवल तो कोई इतनी दिक्कत नहीं थी सर्टिफिकेशन वगैरह की, लेकिन जब आप मैनेजर लेवल पे हैं तो आपकी डिग्री मैटर करती है, skills तो मैटर करती है, साथ में डिग्री भी मैटर करती है, क्योंकि मैनेजर लेवल की जॉब्स कम होती हैं और वैकेंसी ज़्यादा होती है। तो किसी को अगर सेलेक्ट करना होगा कि कि भैया इन जो दस रिज्यूमे आएँगे तो उनमें से किसको सेलेक्ट करें, है ना, तो उस टाइम पे फिर आपके देखी जाएगी कि भैया किसके पास ज़्यादा डिग्री है, किसके पास ज़्यादा skills हैं, सर्टिफिकेशन कितने ज़्यादा करे हुए हैं, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, काम आएगा आपके। और जिस जो आपकी कंपनी की प्रोसेस है, नेक्स्ट पॉइंट है, जो भी आपकी कंपनी का प्रोसेस है ना, या जिस प्रोजेक्ट में आप हैं उसका प्रोसेस जो भी है उसको चार्ट चाहिए बिल्कुल। मतलब उसका लूप होल से लेकर पॉजिटिव पॉइंट से लेकर नेगेटिव पॉइंट सब आपको पता होना चाहिए। मतलब ऐसा हो जाना चाहिए कि वो प्रोजेक्ट आपके बिना चले ही ना, मैनेजमेंट आप पे वो फुल डिपेंडेंट हो जाए और जितना भी पैसा मांगो आप वो दें आपको, स्ट्रॉन्ग पिलर बन जाए कम से कम उस प्रोजेक्ट के लिए। आपने क्लाइंट के साथ बना के रखिए, क्योंकि क्लाइंट अगर तारीफ करता है ना कि हाँ ये प्रोजेक्ट टाइम पे डिलीवरी हो गया और अच्छा प्रोडक्ट है, बग्स नहीं आए हैं, तो वो तारीफ करता है और तारीफ का मतलब आपकी वैल्यू बढ़ रही है कंपनी में। तीस फिर आया नेक्स्ट पॉइंट की छठा, जब आप किसी क्लाइंट से या किसी डेवलपर से या टीम लीडर से कम्युनिकेट करें, ये चीज़ आपको सीखनी होगी ना, अभी से सीखनी पड़ेगी। अगर आप चालीस से कम में, चालीस से ऊपर हैं तो ये चीज़ें करनी चालू कर दीजिए। जैसे भी आप मेल करें तो सुबह और शाम में एक मेल ज़रूर डाल दें, सुबह भी शाम को भी। अब और उसमें सीसी में अपने रिपोर्टिंग मैनेजर को डाल दें, क्योंकि आपके कोई सीनियर होगा जो जिसको आप रिपोर्ट करते होंगे, सीसी बी सी में इसमें उनको डाल दीजिए, उनको लगेगा बंदा काम कर रहा है, सीरियस है और मेहनती है। सुबह आते ही शाम को जाते ही, और हो सके तो बीच में एक दो जरूर, बाकी जो डाल रहे हैं वो तो डालिए जो दिन में डालने हैं जरूरी, लेकिन शाम को आते जाते के सुबह के लिए एक बचा के रखिए, शाम के लिए एक बचा के जरूर रखिए, ठीक है ना। इससे इंप्रेशन पड़ता है, साइकोलॉजिकल इफेक्ट इम्पैक्ट पड़ता है, और इस कुछ खास बात नहीं है, लेकिन साइकोलॉजी से खेलना ही यहाँ मैनेजर का काम होता है। और अपना क्लाइंट के साथ जो है फ्रेंडली बन के रहिए, और मतलब क्लाइंट को भी ऐसा बना दीजिए जैसे जादू से जादू टोना टाइप का करना है उसके ऊपर, कि भैया वो बाकी में लगे कि हाँ कि बंदा मैनेजर जो है अच्छा है, प्रोजेक्ट मैनेजर अच्छा है और मेरे को इसी कंपनी के साथ आगे प्रोजेक्ट करवाने हैं, और उसको कम क्लाइंट को अपने मुट्ठी में ले लिया तो अब वो आपको और अपना काम देगा, और जिससे क्या होगा कि कंपनी को फ़ायदा होगा, जब कंपनी को फ़ायदा होगा तो कंपनी आपकी गुलाम। तो ये मैं पॉइंट मैं कुछ बताना चाह रहा था आपको, आई होप कि आप लोगों को पसंद आए होंगे। ये पॉइंट जो है ज़रूरी है, मतलब कि हम लोग हमेशा डेवलपर नहीं रहेंगे। मैं भी अभी अभी अर्ली थर्टीज़ में ही हूँ और बस अभी भी थर्टीज़ में घुसा ही हूँ, तो ये चीज़ें मुझे भी सीखनी है, लेकिन मैंने देखा है कि अब हर कंपनी में चालीस के ऊपर लोग बहुत कम मिलते हैं देखने के लिए ना, तो चालीस के, लेकिन मार्केट में तो रहना ही है ना, चालीस के बाद भी कोई ऐसा तो है नहीं घर बैठ जाएँगे रिटायर होके। तब क्या करना है? तब उसके बाद अभी से ही हमें तैयारी कर देनी चाहिए जो अपने अर्ली थर्टीज़ में है। अर्ली ट्वेंटी जो लेट ट्वेंटीज़ में है, उनको तो कोई दिक्कत है नहीं अभी, लेकिन अर्ली थर्टीज़ में है मिड थर्टीज़ में है तो उनको ये सोचना अभी से चालू कर देना चाहिए। अपनी डेवलपमेंट की स्किल तो आपको बढ़ानी है साथ में, सॉफ्टवेयर आर्किटेक्ट भी, ये डिज़ाइनिंग लेवल भी आपको आना चाहिए, है ना? और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट भी थोड़ा बहुत आपको हाथ आजमाना पड़ेगा। और देखना पड़ेगा कि ये ये जो आपके जो आप अपने प्रोजेक्ट मैनेजर से मीटिंग करते हो, वो लोग किस तरह से बात करते हैं, क्या क्या उनके टास्क होते हैं और किस तरह से हैंडल करते हैं, ये सब ऑब्जर्व करिए और नोट करिए, खुद भी सीखने की कोशिश करिए, क्योंकि आप हमेशा डेवलपर नहीं बन के रह सकते और मजबूरी है कि आप नहीं बन सकते। आपका इंटरेस्टेड भी हैं तो भी नहीं कर पाएँगे, क्योंकि कोई कंपनी आपसे नहीं करवाएगी, क्योंकि इतना आपका पैसा बढ़ चुका होगा चालीस साल की उम्र तक कि कोई जो काम तो आप कर रहे हो वो आके एक नया बंदा कर देगा, चौबीस पच्चीस साल की उम्र का बंदा ना, तो वो कम पैकेज पे कर देगा, दस दस लाख में कर देगा, आपके तीस चालीस लाख रुपए का पैकेज हो रखा होगा, तो वो नहीं करवाएँगे आपसे काम। तो आपको मैनेजर लेवल ना चाहते हुए भी करना ही पड़ेगा, चाहे आप चाहें या ना चाहें। और आपके अंदर वो एनर्जी नहीं रहेगी कि आप पूरे दिन पूरे दिन पूरी रात बैठ के कोड कर रहे हैं, वो आपके बस की नहीं रहेगा। तो इसलिए आपको भी दिमाग से खेलना आना पड़ेगा, वो ही यही मैनेजर लेवल का काम होता है। आई आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। Thank you so much, bye.